सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost channel में आप सब लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक ऐसे बेहतरीन टेबलेट के बारे में बात करेंगे जो कि इंडिया का सबसे नंबर वन पेन किलर माना जाता है और इसे आप, इसे कोई भी डॉक्टर ज़्यादा प्रिस्क्राइब करना चाहता है क्योंकि इसका रिजल्ट जो है अदर पेन किलर टेबलेट से काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। तो जी हाँ, आपने सही सुना, आज हम जिस प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं वो है Zerodal P, जो कि इप्का फार्मा द्वारा इस प्रोडक्ट को बनाया जाता है, जो कि इंडिया में इप्का फार्मा सबसे बेस्ट फार्मा माना जाता है। बात करें इस Zerodal P tablet के कंपोजिशन की, तो इसमें आपको मिलते हैं दो साल्ट। पहला जो साल्ट है एसिक्लोफेनेक, इसमें 100 एम जी डाला गया है। दूसरा जो साल्ट है पैरासीटामॉल 325 एम जी, और साथ ही इस पे शेड्यूल एच ड्रग की वार्निंग भी दी गई है, यानी कि इसको यूज़ करने से पहले एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, उसके बाद ही यूज़ करें। तो चलिए अब जानते हैं इस Zerodal P tablet के ढेर सारे फ़ायदे के बारे में। देखिए, इसका 10 टेबलेट का एक स्ट्रिप आता है जिसका दाम 40 से 45 रुपये या 50 रुपये के लगभग पड़ता है, जो कि आपको इजीली किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। देखिए, इस Zerodal P tablet को तीन कैटेगरियों में बांटा गया है। पहला जो कैटेगरी है एंटीपायरेटिक, एनाल्जेसिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग के कैटेगरी में बांटा गया है। एंटीपायरेटिक का मतलब अगर आपको किसी कारणवश फीवर की शिकायत होता है, जैसे कि वायरल फीवर, टाइफाइड का फीवर या फिर मान लीजिए कि मलेरिया का फीवर, उन कंडीशन में भी आप Zerodal P tablet का इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे फीवर को दूर भगा सकते हैं। साथ ही दूसरे कैटेगरी में जब बांटा गया है, उसका जो यूज़ होता है एनाल्जेसिक ड्रग के कैटेगरी में, यानी कि इसे हम दर्द निवारक टेबलेट के रूप में भी जानते हैं। देखिए, अगर आपको आपके पैरों में या हाथों में किसी कारणवश मोच या चोट लगने की वजह से आपके हाथ पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, उन कंडीशन में भी आप Zerodal P tablet ले सकते हैं। साथ ही अगर आपके कान में दर्द होता हो, आंखों में दर्द होता हो, नाक में दर्द होता हो, हाथ पैरों में दर्द होता हो, गर्दन में दर्द होता हो या फिर कमर में दर्द होता हो या फिर रीढ़ के हड्डियों में दर्द होता हो, उन कंडीशन में भी Zerodal P tablet का आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
और एक जगह और भी तीसरी जो इसकी कैटेगरी यूज़ की होती है एंटी इन्फ्लेमेटरी, यानी कि अगर आपके हाथ पैरों में चोट लगने की वजह से या फिर मोच आने की वजह से हाथ पैरों में सूजन की शिकायत होती है, साथ में पेन भी बना रहता है, उन कंडीशन में भी आप Zerodal P टेबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सूजन को कम करने के साथ साथ उस जगह से पेन को भी दूर कर देता है, यानी कि इसे हम बुखार में इस्तेमाल कर सकते हैं, दर्द में इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही अगर बॉडी में कहीं सूजन होता है, उन तरह के सूजन को भी दूर करने में भी इस Zerodal P टेबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक मज़े की बात आपको बताऊं, ये Zerodal P जो टेबलेट है इसे हम प्रेगनेंसी में भी दे सकते हैं। अगर प्रेगनेंसी के दौरान फीवर की शिकायत हो या फिर कमर दर्द की शिकायत हो या फिर हाथ पैरों में दर्द की शिकायत हो, उन कंडीशन में भी Zerodal P टेबलेट को हम दे सकते हैं। और ये इंडिया का नंबर वन पेन किलर माना जाता है। इसे लोग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, साथ ही डॉक्टर भी इसे बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं और ये पेटेंट दवा होती है Zerodal P. बात करें इसके डोज की, तो इसे एडल्ट में यूज़ किया जाता है, यानी कि बड़े लोगों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसे एक एक टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप बच्चों में देना चाहते हैं तो जैसे कि पाँच साल से ऊपर के बच्चों में आधी आधी गोली सुबह शाम आप दे सकते हैं। बात करें इसके साइड इफेक्ट की, तो देखिए इसमें दो साल्ट हैं। अगर दोनों साल्ट से आपको एलर्जी है तो उन कंडीशन में आप Zerodal P इस्तेमाल ना करें। साथ में इसमें पैरासीटामॉल मिला हुआ है, जिसके ओवरडोज लेने से लीवर पे काफ़ी गहरा असर पड़ता है। इसलिए मैं कहता हूँ इस दवा को आप अपने घर में इमरजेंसी ड्रग के रूप में भी रख सकते हैं। साथ में ज़्यादा दिक्कत हो तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। तो ये था Zerodal P टेबलेट के बारे में सब कुछ। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये जानकारी औरों तक पहुंच सके।